आज मैं आपको डिप्रेशन से निपटने या डिप्रेशन को ठीक करने की एक ऐसी असरदार विधि बताने वाला हूँ जिसे आजमाकर अगर किसी व्यक्ति को डिप्रेशन है तो उसका डिप्रेशन ठीक हो जाएगा। अगर किसी व्यक्ति को डिप्रेशन होने की संभावना है तो उसे डिप्रेशन होगा ही नहीं। डिप्रेशन के बहुत से कारण होते हैं, उसकी बहुत सारी प्रकार होती है और उसके बहुत सारे अलग-अलग इलाज होते हैं। कौन सा इलाज किस व्यक्ति के लिए मुनासिब होगा, ठीक होगा, ये कहना कोई आसान बात नहीं होती है। डिप्रेशन के इलाज के लिए दवाइयाँ, साइकोथेरेपी, लाइफस्टाइल में चेंजेस और बहुत सारी विधियों का प्रयोग किया जाता है। आप डिप्रेशन के इलाज के लिए किस विधि का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप उसके चलते हुए भी इस विधि को उपयोग में ला सकते हैं। आज जो विधि मैं आपको बता रहा हूं उसका प्रयोग अपने इलाज के साथ-साथ भी कर सकते हैं। यह विधि शारीरिक और मानसिक दोनों स्तर पे अपना प्रभाव डालकर आपको डिप्रेशन के चंगुल से बाहर निकाल लाएगी। वो विधि बताने से पहले थोड़ी बात डिप्रेशन के बारे में ज़रूर होनी चाहिए। दुनिया भर में डिप्रेशन के रोगियों की संख्या कुल आबादी का 3.8% है, जबकि भारत में यह आंकड़ा 4.50% है। आज भारत की आबादी लगभग 142 करोड़ के आसपास है। उस हिसाब से डिप्रेशन के रोगियों की संख्या यहाँ 6 करोड़ सैंतीस लाख से कहीं ज़्यादा है। यह आंकड़े उन मरीजों के हैं जो किसी अस्पताल में दवाई लेने जाते हैं। इसमें उन लोगों की संख्या शुमार नहीं की, की गई है जो लोग या तो डॉक्टर या मनोवैज्ञानिक के पास जाते ही नहीं हैं या ऐसा जिन्हें पता ही नहीं है कि उनको डिप्रेशन है। इसे हम मास्क डिप्रेशन कहते हैं। इसके बारे में भी बहुत जल्दी मैं एक वीडियो लेके आने वाला हूं। डिप्रेशन के बारे में आपको तीन बातें जरूर पता होनी चाहिए। नंबर एक, पुरुषों से ज़्यादा महिलाओं में डिप्रेशन होता है, वो ज़्यादा प्रभावित होती हैं। नंबर दो, डिप्रेशन यानी अवसाद आत्महत्या का कारण भी बन सकता है। और तीसरा यह कि हर प्रकार के डिप्रेशन, हर प्रकार के अवसाद का इलाज उपलब्ध है और यह बहुत अच्छी खबर है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। मैं मनोविज्ञान के क्षेत्र में पिछले 35 वर्षों से कार्य कर रहा हूं और यह चैनल आपको मेंटल हेल्थ और व्यक्तित्व विकास पर सही, सच्ची और वैज्ञानिक सूचना शेयर करता है और मैं कोशिश करता हूं कि आपके हर सवाल का जवाब आपको दे सकूं।
आपकी हर समस्या का समाधान करने में मैं आप लोगों का सहयोग कर सकूं। तो चलते हैं, बात करते हैं उस जादुई विधि का जिसका प्रयोग करके आप डिप्रेशन के चंगुल से निकल सकते हैं। याद रखिएगा, इस विधि को प्रयोग करने के लिए आपको अपने आप से भी एक लड़ाई लड़नी होगी और यह लड़ाई मात्र कुछ दिनों की होगी। इसके बाद आपकी ज़िंदगी आप आराम से काट सकते हैं, आपको ज़िंदगी भर आराम मिलेगा और वो भी बिना डिप्रेशन के आप ज़िंदगी जी पाएंगे। आपने अगले पंद्रह दिन तक जो काम करने का मन नहीं करता है उस काम को ज़रूर करना है। जैसे आपका नहाने का मन नहीं करता है, आपको नहाना है। आपका किसी से बात करने का मन नहीं करता है, आपने बात करनी है। आपका गाने गाने का मन नहीं करता है, आपने गाना गाना है। आपका अपने कपड़े बदलने का मन नहीं करता है, आपने अपने कपड़े बदलने हैं। आपका घूमने जाने का मन नहीं करता है, आप घूमने जाइएगा। आपको सुबह उठने का मन नहीं करता है तो सुबह उठ जाइएगा। अगर आप यह एक्सरसाइज पंद्रह दिन भी कर लेते हैं तो पंद्रह दिनों में ही आपको इसके जादुई असर देखने को मिल जाएंगे। यह एक पूरी तरीके से आजमाई हुई विधि है। अगर आप इसे तीन महीने तक कर लेते हैं तो डिप्रेशन को आप हमेशा के लिए गुड बाय कह पाएंगे, बाय बाय कह पाएंगे, क्योंकि हमारे दिमाग में न्यूरल कनेक्शन बनने में कम से कम तीन महीने का समय लगता है। आप इसे लगातार तीन महीने कर लेते हैं तो आपके मस्तिष्क में इसके परमानेंट न्यूरल पाथवे बन जाएंगे, जिससे आपको खुश और सक्रिय रहने के लिए सकारात्मक आदत हमेशा के लिए पड़ जाएगी। याद रखिए, शुरुआती दौर में आपको हो सकता है थोड़ी मुश्किल महसूस हो, किंतु एक बार आप इस मुश्किल की लक्ष्मण रेखा यानी थ्रेशोल्ड को पार कर लेंगे तो उसके बाद एक शानदार जीवन आपके सामने आपका हाथ थामने के लिए आपको तैयार मिलेगा। कोई भी समस्या लगे तो आप इन बॉक्स में टाइप करके मुझसे सीधे संपर्क कर सकते हैं। मेंटल हेल्थ के क्षेत्र में हजारों लोग प्रत्यक्ष और लाखों लोग अप्रत्यक्ष रूप से मेरे अनुभव का फायदा उठा चुके हैं। मेरे साथ जुड़े रहिएगा। खुशी भरा शानदार जीवन आपका इंतजार कर रहा है।